हेलो दोस्तों जैसा कि आप जाने हैं इस टाइम सभी कॉलेज अलेज बंद है तो मैं आपके लिए यूपी कालेज का दोहजार पंद्रे का प्रिवेश यह का प्रिपर लाया हूं करना हैं तो आप लोगों को मैं आप लोग यहां में अच्छे सा नमर पासकें इस टायम कॉलेज भी बंद है तो पड़ायर राइस अभी बंद होगी तो आप जानते हैं कि जाना और नहीं वह सकते हैं आलाइन कन्ट कराने की कोषिज इस की जा रही है तो यह मेरे छोटे के प्रहूं का सिर्ष पर तीन चार साल की ऐसा करांगा सकता हूर्ण Budget सी question मैं आपको इसमें पुरी तरह से detail में समझा कर पेपर सॉल्वकराऊंगा सी चाहता तो मैं आपको इसको पीडियो भी दे सकता था लेकिन मैं आपको इसको समझा और फिर इसके बाद सॉल्वकराऊंगा तो आई ये शुरू करते हैं देखिए पहला question आपका देखिए 2015 का second paper मैंने लिए आवा calculus का आपका इसमें जो पहला question है short question पूछा जाता है आपका पहला जिसमें 10 question होते हैं 10 number के होते हैं तो शुरू करते हैं इसमें पहला question है आपका define different type of discontinuity of a function at a point आपको इसमें define करना different type of discontinuity discontinuity मतलब कि आपका यह होता है आसता जहां पर continuous आपने 11 12 12 में 11 जिसमें भी आपको पढ़ा होगा continuous continuous होता है function तो कोई भी continuous function हो जाता है और discontinuous में क्या होता है कि function को बीच में break हो जाता है discontinuous यही define करना है यह आपका पहला ही chapter question है तो आई यह देखें इसका हिंदी में कहते हैं एक बिंदू पर फलन के बिभीन परकार के आसताओं को परभासित किजिए तो कोई भी एक बिंदू ले लेना है उस पर बिभीन परकार के फलनों को परभासित करना है कि वह discontinuity है इस फंक्शन पर तो मैंने आपके discontinuity का फरिभासा लिख दिया है इसको आप learn कर सकते कर यह discontinuity का फरिभासा तो पूछा नहीं है इसमें आपको टाइप सब discontinuity पूछा है देखिए लिखाने टाइप डिसकॉंटिनुटी और एक ही फंक्शन पर बताना है विभीन प्रकार के तो मैंने यहां पर एक ही फंक्शन लिया है तो मैं आपको समझाने कुछिज करता हूँ इसमें कुछ नहीं if a function is not continuous at point a कोई भी function है जो कि point a पर क्या है continuous नहीं है that is called discontinuous at the point and that point is called point of discontinuity of the function और जो यह point है उसी को ही discontinuity function कहते है एक function ले लिया जो कि not continuous है और यह इसी point पर क्या है इसका इसी point को ही discontinuity function कहते है इसमें type of discontinuity में आपको पहला आपको मिलता है removal discriminantIt यहां से आपका paper solve ना चलो करता है solution यहां से आप याद के लिएगा पेपर में आपको this type of discontinuity पुचा तो यहीं पहला आपका एक function ले लिया जो कि point A पर क्या करता है discontinuity है मतलब point A पर ये breakable है limit x 10 to 0 exists but not equal to f a अब ये removal discontinuity क्या है limit x 10 to 0 fx पर क्या है ये discontinuity है आप removal discontinuity जानते हैं नहीं जानते हैं तो कोई बात मैं आपको समझा देता हूं removal discontinuity क्या होता है removal discontinuity का मैं यहां पर एक jumper ले लेता हूं देखिए ये कुई function है कोई question ले लिया है क्या होता है आपको बस removal इतने ही लिखना है मैं आपको question बता देता हूं किस तरह से इसका question मिलेगा जो करना है fx बराबर cos x minus a upon x minus a x is equal to 0 a x is equal to 0 a yहाँ पर x 0 x बराबर a पर देखिए इसका expression किस तरह इसका करना है आपका fx जो function उसको पहले लेड़ना है देखिए x x limit a पर x निगेक पर क्या है इसका cos x minus a x minus यहाँ पर a जब put करेंगे तो a minus a कितना हो जाएगा 0 upon a minus a कितना हो जाएगा 0 तो cos 0 degree command 1 होता है यहाँ पर यहाँ पर put करेंगे तो 0 देगा तो यह आपका function कितना आ जाएगा cos यहाँ पर a रखेंगे जिछ से 0 आ जाएगा यहाँ पर a नहीं रहेगा यहाँ पर a आपका x और a नहीं रहेगा ठीक तो a रखेंगे तो कितना हैगा ए माइनस ए जीरो कोज जीरो डूडिट किदने पर डिगिरी दे रहा है यहाँ पर आपको बोला है कि जभ एक्स बराबर ए रखेंगे तो हमें क्या मिलेगा जीरो मिलेगा लेकिन यहाँ पर एक्स बराबर ए रखने पर आप Works workshops यहाँ एक किгоigram बनाया हुォा है जाएगा तहीं को डियमोगट करके वहाँ पर दिसरा फंक्सन यहां पर जीरो को जगा में यह रख जिए तो आपका यह फंक्शन क्या हो जाएगा इस तरह भीवर्ग को पर रूब करता है इसका आप यह समले इसमें आपको बूला इसकाइब ताइप्स आप पहला रिमुवल दिसकांटिनिट्यू आता है सेकेंद आता है इसकर डिसकांटिनूटिट्यू आप फॉस्ट काइंड यह क्या होता है इसमें आपका लिमिट तु बैरीबल करेगा लेकिंग लिमिट तो एक्जिस्ट करेगा बट वह इक्वल नहीं होगा यह दुनों तो function को exist करेंगे बट equal नहीं होंगे ठीक इसी को ordinary discontinuity भी कहते हैं आईए देखते हैं इसका example इसका example देखिए यहाँ पर देखी LHL जो left hand limit है एक्स लेस देन जब 0 है और यहाँ पर X greater than 0 है कितना आ रहा है LHL आपका कितना रहा है minus 1 देखने से लग जा रहा है कि X less than 0 है तो minus 1 आ रहा है और right hand 0 है तो कितना रहा है वह आ रहा है तो यह function exist कर रहे हैं exist कर रहे है limit तो इसका right left hand limit और right hand limit exist कर रहा है बट यह दुनों equal नहीं है तो यह भी क्या है discontinuity limit है तो इसे discontinuity of first kind करते हैं मतलब कि exist करेगा लेकिन वह equal नहीं होगा second है आपका discontinuity of the second discontinuity of the second kind इसमें क्या होता है इसमें function जो है आपका set to have discontinuous second kind the point if not the limits मतलब यह exist नहीं करेगा इसमें function क्या है exist ही नहीं करेगा जैसे यह third example आप जहां पर देख सकते हैं क्या है इसमें मैंने right hand limit और left hand limit लिया हुआ एक्जामपल अपने से बनाया हुआ हुआ है limit as 10 to 0 as 0 plus h limit as 10 to 0 sin 1 upon h यहां पर यह तो limit हल करने आता है आपको यह तो आप 11 12 में सुल किया हुआ होंगे लिमिट लाइट है लिमिट है जीरो प्लस है लिखाता है जो function उसको बाद लिख देते हैं उसके बाद यहां पर h का माल लिख जेते हैं फिर उसके बाद उसमें 0 रखकर पूट करते हैं तो यह आपका minus 1 से 1 के बीच में क्या करेगा और यह देखिए लेफ्ठ हैं लिमिट यह भी क्या है आपका लेफ्ठ हैं लिमिट को solve करेंगे यह भी minus 1 के 1 के बीच में oscillate करेगा यहां इसका एंसर minus 1 के बीच में यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं यहां पर हम देख रहें कि मेरा right hand limit और जो left hand limit क्या है दोनों equal है बट यह दोनों function को exist न नहीं है इसी दिए यह क्या है आपका डिसकांट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्य यह मैंने अपने से function को लिया हुआ है x square x less than 0 है और cos x x greater than 0 है इसमें देखिए आपका x less than 0 है या x equal to 0 है जब इसमें रखेंगे तो 0 ही देगा मान तो यह आपका x square क्या हो जागा continuous हो जागा लेकिन यहां पर जब रखेंगे हम है x equal to 0 तो यह क्या है discontinuity बताएगा क्यों इसमें जब रखेंगे तो आपका यह minus 1 की बीच में क्या करेगा क्या करेगा discontinuity बताएगा जब इसमें 0 रखेंगे तो यह क्या हो जाएगा mixed discontinuity रखेंगे या तो इसमें लेफ्ट हैंड लिमिट इक्वल नहीं आएगा तो आपका यह इससाब से यह आपका mix discontinuity तहलाता है तो तो क्या आप देख रहे हैं कि आप जैसे कि discontinuity आप समझ गये हैं तो आप पूछेंगे कि सर क्या आई एक नंबर का question आप इतना लंबा लिखेंगे नहीं भाई यह आपको देखी पूछा क्या define a different type of discontinuity at a point आपको अब डिफाइन करना different type पर तो आपको one two three four बस यह four लिखाई infinite discontinuity में कुछ नहीं है यह इंफनाइट है यह आपको नहीं जालना है tension मत लीजिए आपको यह चार बस लिख जना है इसका यह परिभासा मत लिखेंगा मतलब यह definition मत लिखेंगा बस यह आपका discontinuity पर एक question हो गया एक नंबर का इतना मैंने आपको पूरी तरह से समझाने के पूरी कोशिज किये हैं आपको 90% समझ में आ गया होगा तो आप इसको याद कने में आपको आसानी होगी ताप first question इस तरह से कर लेंगे आइए देखते हैं इसका second question में पूछा है आपका find the left hand derivative of the flying function at x बराबर 0 आपको यह function दे दिया इसका left hand derivative निकालना है left hand derivative right hand derivative दोनों निकाला जाता है लेकिन इसमें आपको left hand derivative बोला है यह भी आपका है दूसरा question है first question का यह भी एक नंबर का है left hand derivative तो आप निकाले लेंगे limit it 11th 12th में पढ़ा हुआ फिर भी मैं आपको बता देता हूं left hand derivative निकालने के limit h 10 to 0 लिया जाता है फिर इसको बाद f 0 minus h इसमें आपको क्या करना पड़ता है फिर यहां पर यहां पर यहां इसको solve करेंगे तो f minus h आएगा फिर f minus 0 upon minus h तो यहां पर जो function h के जगें जहां x है वहां h हो जाता है तो minus h 10 inverse h हो जागा x के जगें पर फिर यहां पर h 10 to 0 रख देते हैं और h का मान कितना है 0 है तो 10 0 10 inverse 0 0 degree इसका 10 0 degree का मान कितना होता है 0 तो 10 कर जागा यह तो 12 का question भी था अब इसको solve कर देजेगा अब लिखा है तीसरा question देखी right formula for radius of curvature in the pedal form अब तीसरा question जो आपका है इसमें आपको formula लिखना है किसका curvature का जो की pedal form में हो तब pedal form में जो curvature का formula होता है आपका यह होता है रो जहां पर रो और रो जो है आपका pedal form होता है कर्वेचर का radius आप कर्वेचर का pedal form होता है और जहां पर पी आपका क्या होता है आर साइन ठीटा आर क्या है आर आपका radius कर्वेचर यह कर्वेच दि बताऊंगा ठीक तो यह आपका तीन कोस्टन हो गया एक नम्मर का चौथा कोस्टन आए देखते हैं चौथा कोस्टन जो आपका इप्रिकाले ने पुछा गया है फाइंड डिग्री आफ फ्लाइंग फंक्शन तो यह भी एक नम्मर का इंग्री करना है तो इसमें आपको स्कस माइनस ओन यह न फंक्रत्य तो यह फ्लास मिंहें आएगा फंक्व रफ पक्रत्य तो इन दोनों का डिफेंस निकाल देना है तो इसका हो गंड़ेंस निकालना मीनर्णी और नुमिनेटर का डिफ्रेंस निकाल लेते हैं डिग्री निकल जाता है अब यह चौथा पांचवा कोश्चन है आपका फ़र्स्ट में का एक नंबर का फाइंड एडिया आर बराबर एउन प्लस कॉसीटा तो मैंने जैसा कि यूट्वी कॉलेज पर सर्च किया था आपका य इसमें एरिया आर प्लस्ट कोश्चन थे इसमें सब कर चूके हैं आपको चाहिए नीचे comment box में comment कर देगा मैं इसका अब यह आपका six question लिखा है right the formula of length curve parametric form तो इसका direct formula लिखने के क्या है parametric form में तो जो length curve का आपका formula होता है वह t1 से t2 इसका limit होता है और integration में और उसके बाद under root dx बटे dt का whole square plus dy by dt का whole square होता है कोई function देदेगा इसमें आपका dt के साफ़े और करके उसका whole square करके आपको दोनों को जोड़ दिना है तो इसमें आपको directly कुछ करना नहीं फार्मला ही पुछा है ताब इसका formula learn के लिए और जब इसका question आएगा तो मैं आपको बता दूँगा ठीक seven question बहुत important है इसमें दिखा है find the integrating factor integrating factor आपको निकलना है याई आ हैं तो अपका साथमा question है यहिं आपको question है किस में आपको integrating factor निकालना है तो पहले आ देखे किस NIEC कर hij है हैं पहले इसको साओ स्टी स्ञीन स्मीं करेंका यह फिर इसमें कर डेंका राइब euros । बराबर जीरू तो यह दिखिए यह इस अपरेबल नहीं होगा तो यह आपका इस फॉर्म का बनेगा mdx प्लस ndy तो आपको यह आपको सर पढ़ाये होंगे नहीं पढ़ाये तो कोई बात नहीं मैं आपको समझा देता हूं mdx का फॉर्म और ndy का जो फॉर्म है यह इस तरह का फॉर्म होता है mdx ndy तो इसमें आपको क्या करना पड़ता है mdx ndy के देखने फॉर्म बन लागी नहीं इस तरह का फॉर्म बन लागी तो जब इस तरह का फॉर्म बन लागी तो जब इस तरह का फॉर्म मैलता है इसम दोनों इक्वल आ गया तो फिर उसका इंटिकरेटिंग वेक्टर निकालना ज़ाता है। और नहीं आहे गया तो बहुत को अलग इंटिक्रति अड़ेक्टिक निकालना जाता है। तो देखेंगे कि दोनों इक्वाल है कि नहीं तो दोनों इक्वाल नहीं है तो यह अगर यह इक्वाल हो जाता तो इसका अंतर समझीए इक जए डिफरेंशल इक्वेशन सर आपको पढ़ाया होँगे नहीं पढ़ाया है तो तो भी मेरा कोष्चन आपको समझ में आ गया होगा आजिए दिखते हैं इसका इंटी इक्वाल नहीं होता है जिसका इंटीग्रेंटि फेक्टर करने के लिए इन दोनों को हम घटा देते एक्स का मल्टिप्लाई कर देते हैं और यहन में y का मल्टिप्लाई करके घटा देते हैं mx-ny यह आपको याद करना पड़ेगा कि जोनों इक्वाल होंगे तो हमें mx-ny को इक्वाल के घटा देना है तो देखी मैंने यहाँ पर घटाया हुगा है m आपका यह y-2x-y है इसमें मैंने x का मल्टिप्लाई किया थो xy-2x-y-y-y और–ny और y-n जो है आपका यह है तो इसमें मैंने y का मल्टिप्लाई कर कि घटाया तो मेरा कितना आया 3xy-y-2 जो जब इसको घटाईगो तो आपका integrating factor आजागा इंटिग्रेटिंग फक्टर आपका जब आजागा तो वन अपान एम एक्स माइनस माइनस यह जो कि आपको कितना है वन अपान थ्री एक्स वाई स्कार तो इस तरह के फंक्शन को आपको पहचाना पड़ेगा कि यह इस फार्म का बन रहा है कि नहीं देखिए आप देखने मे आई यह देखते हैं अब आपका आठमा कोश्चन है पहले कहीं यह भी एक नंबर कोश्चन है तो लिखाए इस वाई माइनस पी एक्स पी माइनस वन बराबर पी तो पहले आपको इससे पहले जाने होगा कि क्लेरेट इक्वेशन सर ने आपको बताया होगा जैसा कि कालेज क्लेरेट इक्वेशन कहते हैं क्या होता है क्लेरेट इक्वेशन में आपको इस प्रकार इक्वेशन देखे तो वहाँ पर आपको पी के जगा पर क्या पूट कर देना है सी हो बस हो गया तो पहले आपको इस प्रकार का फंक्शन बनाना होगा जब भी देखे इस पहले देखिए इसको इधर लेती है ये वाल आप देखने की क्लिरेटीप्वेशन को कर रहा है तो आपको क्या करना है पी के जगहां पर क्या करना है रिप्लेस भाई रिप्लेस को पी बाई सी तो य बराबर हो जाएगा पासी एक्स प्लस सी अपान सी माइनस वन एंसर तो यह इसका डिफ इस डिफेंसल एक्वेशन का यह सॉल्व है आपका नौवा कोश्चिन जो पुछा गया उपी काले में पुछा गया कि find a complementary function complementary function को हिंदिम कहते हैं परिपूरक फलंग इस डिफेंसल एक्वेशन का हमें परिपूरक फलंग याद करना है इससे पहले आपको कुछ नियम कानून पता होना चाहिए तो आपको जैसा कि मैं बता दूं कि सार्ड ने आपको बताया होगा नहीं बताया कोई बात नहीं कि जो इसको capital D को D by Dx कहते हैं यहाँ पर D u हो जाएगा अब यहाँ पर जैसे इस तरह से लिखा गया है क्यात कनेगों पढ़े आपको 2-3 चीग मालूम होना चाहिए तो सबसे पहले आपको auxiliary equation अना जुरूर है कौन सा auxiliary equation अending क्या होता है auxiliary equation के जगह हम D बराबर यह फूट कर देते हैं जिसे कि हमारा auxiliary equation निकल जाता है तो पहले इस function को पह हमом माइनस y is equal to 0 ठीक पहले इसमें y कॉमा ले लेंगे d4-2d3 plus 2d-1y इसके बाद हम auxiliary equation निकालेंगे d के जगे हम क्या पूट करते हैं auxiliary equation निकालेंगे d के तो इसका आम गुडणखंट कर लेंगे डुडणखंद करने के बाद इसका क्या करेंगे जहां से इसका रूट निकालेंगे रूट निकालने के बाद इसके बाद हम फिर इसके बाद Complementary Function निकालते हैं थिर करें अब देखे देखे पहले मैंने यहां तक 0 है फिर उसके बाद मैंने दी फोर वाई इसमें यहां पूट करते हैं तो मैंने यहां पर यहां पूट कर दिया दी के जगा पर देख सकते हैं तरह मैंने इसका गुलान खंड करने आता है आपको जैसा कि आप पढ़े होंगे नोदस में इसमें देखिए वन पूट करेंगे तो कितना आ जागा जीवा जैगा इस तरह से वन पूट करेंगे किना आपको आता ही होगा फिर इसके बाद यह आएगा मेरा फिर इसका गुल्वन खंड किया मैंने यह तीन यह जब भी देखे इसमें नियाम होता है कि जब भी कंपली मेंट्री फंक्षन में अगर एक्कोल आजाए जैसे मैरा 2 और 3 रूट आगे दो और 2 रूट आगा एक्कोल आजा तो मैं इसको इस तरह लिखता हूं 4E के पावर 4F ठीक इस तरह से आप और इस तरह से आप कॉंप्लीमेंटर फंक्शन इकलता है तो देखी मेरा क्या आया था मेरा आकर मेरा चार रूट आया थे ना क्या आया थे 1-1 क्या आया थे देख लेते हैं 1-1 प्लस वन माइनस वन यही चार रूट मेरे आये थे तो कृष दो देखने बराबर बराबर है 1-1 माइनस वन तिसको इस तरह से लिखते हैं c1 4y के पावर स्टेक मैंने कहा नो इस तरह से कॉंप्लिमेंटरी फंक्सन मैंने निकाला गाए यहाँ पर देख सकते हैं फिर से एक बाद मैं बता ज़ेता हूं यहां-पर यहां पर एगर मेरे एक आते दो आते तीन आते तो मैं इस रूप इस तरह से लिखता है एक दो तीन चाल देखते हैं आपका दस्वा कॉस्चन के है दस्वा कॉस्चन पुछा है फाइंड पार्टिकुलर इंटिग्रल आप दिफ्ला इफ्लाइंग डिफ्रेंशल इक्वेसन दे दिया है यह भी आपका एक नमबर का है और इसका आपका पिछला कोश्चन यहीं है तो इसको आप सॉल कर लिजेगा देखकर इसकी सॉल लिजेगा नहीं तो फिर आपका दस्वा कोश्चन देखी क्या है इसमें आपको पार्टिकल इंटीग्रल निकालना है पार्टिकल इंटीग्रल कैसे निकलता है पार्टिकल इंटीग्रल है इधर आपको जब इकवल टू के जगह लिखे उस प्रकार से आपको पार्टिकल इंटेग्युरल निकाला है क्या कि one upon f d ee के पौर a x फिर e का मान इस eeb d में i एक लिखते हैं किस्कार e कमान ओडी कमान कैसे पता करेंगी क्या है इसमें तो पहले इसको हम क्या लिख सकते हैं फिर इसमें हम क्या करते हैं यह क्या करते हैं तो क्या जाएगा आपको अभी बताया था अब अगलता है अब क्या निकलता है अब क्या निकलता है पार्टिकल इंटेग्रल निकलता है इसमें आपको पूछन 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 है पिछली इसमें बता दिया पिछली इस तरह निकलता है इस फॉलप फॉर्ण इसमें आपको दखी ही किके पवर एक्स वाला तो वहां अपने FD करते हैं आपका FD क्या है यह वाला function जो D वाला function है इसी को FD कहते हैं ठीक यह जो D है रिप्लेस करने पहले जो D है यही आपको FD है यहाँ पर क्या हो जागा D स्कार मैनिस 2AD प्लस A स्कार और E के पावर X यहाँ पर E क्या है यहाँ आपका 1 है इसमें 1 अच्छा आपको एक बार और बता दूं किसमें आपको particle integral पूछ जाता तो क्या होगा यहाँ इसका particle integral निकालने के लिए 1 upon FD E के पावर X FD क्या है यह D स्कार मानिस 2AD जो मैंने Y यहाँ से कामल है इसको ठाके नहीं पर रख देंगे यह वाला function यहाँ पर रख देंगे और इसके जो multiply में है उसको यहाँ पर रख देंगे जो आएगा वही उसका आपका answer यह भी answer हो सकता है पर यह भी answer हो सकता है तो यह आपका particle integral निकालगा और इसके differential equation का इस solution पूछ दे तो आप इन दोनों को जोड़ दीजेगा यादे तर पूरा हल अभी यह भी आपका आध यह भी आपका यह आपका पूरा हल नहीं हुआ है इसको जब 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 जोड़ देंगे ना इन दोनों को आप यहाँ पर जोड़ देंगे तो आपका यह क्या निकल जाएगा पूरा differential equation का solution निकल जाएगा तो यह मैंने 3 question करा है मैंने पूरा अपना कोशिस किया कि आपको दसो कोश्चन सवन आ जाए तो हमारे वीडियो को लाइक कर देगा चैनल को जरूर सब्क्राइब कर देगा जिसे की हमें होसला मिले और मैं आपको अगले दिन कल मैं और वीडियो कल मैं और पेपर सॉल्ट क आप घर में ही रहें और कोशिज करो कि बाहर न जाहे मैं आपको 2-3-4 सबूर जो दूंगा जानते हैं जैसा कि आप ज्यानते हैं कि ईश्वुपी क्लेज के नीज है तो आपको अच्छे नम्बर घएम सेतरा सकते हैं तो गर महीं हलें और मैं आपको लाइप्तरा कर दूग देखिए जैसा होगा कमेंट बाक्स में कमेंट के लिएगा धन्यों है